नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti ias के indepth श्रृंखला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। समुद्र जो कि अपने अंदर एक व्यापक और बहुआयामी महत्व को समेटे हुए है। समुद्र न सिर्फ हमारे जीवन की शुरुआती दौर के परिचायक हैं, बल्कि आज के संदर्भ में अगर बात की जाए तो समुद्र न सिर्फ संसाधन के लिहाज से बल्कि परिवहन हो, तेल गैस हो, पर्यटन हो, मनोरंजन हो, नवीकरणीय ऊर्जा हो या बहुमूल्य खनिज संसाधन हो, हर दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इसीलिए समुद्रों के अर्थव्यवस्था के लिए एक टर्म भी आजकल इस्तेमाल होता है, ब्लू इकोनॉमी। और इस ब्लू इकोनॉमी की दिशा में पहल से भारत भी पीछे नहीं रहा। भारत ने भी डीप ओशन मिशन की शुरुआत की। तो दरअसल एक और देश है, पूरे विश्व का एक छोटा देश है जो कि इस दिशा में काफी अग्रणी है और जो खनिज संसाधन के भंडार हैं, इस प्रकार के समुद्र के अंदर पाए जाने वाले खनिज संसाधन के भंडार हैं, उनको पाने के लिए वो समुद्री गतिविधियों की दिशा में इधर कुछ तत्परता दिखाया है। एक छोटा देश होने के बावजूद उसके पास भंडार और पूरे क्षेत्र में, पूरे विश्व में इस दिशा में वो अग्रणी है। हालांकि उसके इस कदम से पर्यावरणविद भी कुछ आलोचना के उसके ऊपर पुट, कुछ आलोचना के उसके ऊपर आरोप लग रहे हैं, फिर भी वो इस दिशा में इधर बीच कुछ तत्परता दिखा रहा है। तो इस पूरे संदर्भ को हम समझेंगे। दरअसल आज के शीर्षक के अंतर्गत कि समुद्री तल खनन जो है, कुक आइलैंड समूह उसके लिए जो प्रयास कर रहा है, इसके पक्ष क्या हैं, इसके विपक्ष, इसके आलोचना के तर्क क्या दिए जाते हैं और वास्तव में समुद्री खनन होता क्या है, तो इन सारी बातों को आज के इस वीडियो के माध्यम से समझने की हम कोशिश करेंगे। बात सबसे पहले खबर की करेंगे, चर्चा में क्यों है इसको समझने के साथ कुक आइलैंड की स्थिति को देखेंगे और क्या है पूरा मामला इसको साथ में हम समझेंगे। समुद्री खनन होता क्या है, कहा किसको जाता है, इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे और जो आलोचक इसके विपक्ष में इसकी आलोचना कर रहे हैं उनके तर्कों को समझने का प्रयास करेंगे। अंत में एक अभ्यास प्रश्न की तरफ चलेंगे। आपको बता दें, सामान्य अध्ययन के प्रश्न पत्र तीन के लिहाज से ये पूरा का संदर्भ आपके लिए महत्वपूर्ण है। बात सबसे पहले खबर की हम करते हैं तो खबर the Indian express से है। The tiny nation at the vanguard of mining of ocean floor. तो एक छोटा सा देश है, एक छोटा सा द्वीपीय देशों का समूह है, छोटे छोटे द्वीपों का समूह है, वो समुद्री तल में जो खनन है उसकी दिशा में प्रयास कर रहा है, अग्रणी भी है पूरे विश्व में। इस वजह से इस पूरे मामले की चर्चा है। बात हम कर रहे हैं कुक आइलैंड की। ये समुद्र तल के खनन की खोज में इस समय पूरे विश्व में सबसे आगे है। सबसे प्रमुख बात तो इसके चर्चा की यही है। अब इस दिशा में बड़े पैमाने पर इसने अभी तक प्रयास नहीं किए, इसका ये तर्क है कि हमने अभी तक इस दिशा में बड़ा कोई प्रयास ही नहीं किया, फिर भी अगर हम विश्व में सबसे आगे हैं तो हमारे यहाँ भंडार इस चीज के जो समुद्री खनन है अगर इसको हम बढ़ावा दें, इस दिशा में सोचें तो हम बहुत बड़ी मात्रा में न सिर्फ अपने देश की आर्थिक स्थिति को सुधार सकते हैं, बल्कि पूरे विश्व के लिहाज से अगर देखें तो यहाँ के प्रधानमंत्री मार्क ब्राउन का यह तर्क है कि हमारी तत्परता इसलिए भी है क्योंकि हम पूरी दुनिया को जीवाश्म ईंधन के विकल्प के रूप में हम इस प्रकार के खनिजों की उपलब्धता से जीवाश्म ईंधन का विकल्प उपलब्ध करा सकेंगे, जिससे कि पूरे विश्व को हम इस दिशा में एक प्रगति प्रगति का मार्ग दिखा पाएंगे। तो कुक आइलैंड समूह की चर्चा इस वजह से हो रही है। कुक आइलैंड समूह की सबसे पहले हमें एक नजर इसकी भौगोलिक स्थिति पर डालनी होगी। आप देख सकते हैं कि ये दक्षिणी प्रशांत महासागर में स्थित है, ये ऑस्ट्रेलिया है और ये न्यूजीलैंड है, और न्यूजीलैंड के ठीक ऊपर कुक आइलैंड की ये अवस्थिति है। दरअसल ये कभी न्यूजीलैंड का एक उपनिवेश हुआ करता था, एक कॉलोनी हुआ करती थी, जैसे हम ब्रिटिश उपनिवेश थे, ये उपनिवेश था। और यहाँ पर जो पोलिनेशियन लोग हैं वो जाकर यहाँ पर बसने लगे, धीरे धीरे उनकी आबादी होने लगी। और आज भी ये देखेंगे आप तो विदेश और रक्षा नीतियों का प्रबंध भले ही ये स्वयं करते हैं, लेकिन ये न्यूजीलैंड जो है वहां पर इनकी रक्षा जो है, रक्षा व्यवस्था आज भी न्यूजीलैंड पर पूरी तरह से आश्रित है। इसका नामकरण कैसे हुआ तो एक जेम्स कुक नाम के व्यक्ति थे, कैप्टन जेम्स कुक, ये यहाँ पर 1773 में पहुंचते हैं और 1773 में इस जगह पर जब वो पहुंचते हैं तो इस जगह का नाम उन्होंने हर्वे द्वीप दिया। बाद में उन्हीं के नाम पर 1820 के बाद इसको कुक द्वीप समूह कहा जाने लगा। और इसमें बता दें कि ये 15 द्वीपों की एक श्रृंखला है, किसी एक द्वीप का ये नाम नहीं है, ध्यान रखेंगे आप। तो 1773 में जब इस विलियम कुक यहाँ पर, कैप्टन कुक यहाँ पर पहुंचते हैं तो उसी वक्त इसका नाम कुक आइलैंड नहीं पड़ा था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। बाद में 1820 के आसपास उनके नाम पर इसका नाम पड़ा, उससे पहले हर्वे द्वीप के नाम से ये जाना जाता था। लगभग सात लाख छप्पन हजार वर्ग मील में इसका प्रसार है, ये फैला हुआ है, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। अब क्या मामला है, तो मामला दरअसल ये है कि पिछले दशक से यहाँ पे इस दिशा में प्रयास शुरू हुए, जिस बात को भी कहा गया कि इस देश ने अभी तक जो समुद्र तल mining है उसके लिए कोई प्रयास नहीं किया था, लेकिन ये इस तर्क के आधार पर कि पूरे विश्व को जीवाश्म ईंधन के एक विकल्प के रूप में हम कुछ चीजें उपलब्ध करा सकेंगे, कुछ खनिज उपलब्ध करा सकेंगे, इस सकारात्मक तथ्य की आड़ में इसने 2012 से प्रयास करना शुरू किया। खनन के प्रस्तावों पर विचार करने के लिए इसने एक एजेंसी का भी गठन कर दिया और 2019 में एक अध्ययन, एक रिपोर्ट आती है। उस रिपोर्ट में यह बात कही जाती है कि सीबेड खनन छोटे देश के लिए दसियों अरब डॉलर उत्पन्न कर सकता है और एक छोटे देश के लिए दसियों अरब डॉलर उसकी अर्थव्यवस्था में एक आमूलचूल परिवर्तन ला सकते हैं। ऐसी दशा में इस अध्ययन के बाद कुक आइलैंड के लिए भी एक परिवर्तन की राह दिखाई देने लगी अर्थव्यवस्था के लिहाज से, आर्थिक लाभ के लिहाज से। तो वहां के प्रधानमंत्री मार्क ब्राउन काफी तत्परता दिखा रहे हैं इस दिशा में। इस वजह से उन्होंने 2022 में तीन कंपनियों को एक सर्वेक्षण करने के लिए और जो खनन तकनीक है, जो उसकी टेक्निक है, उसका परीक्षण करने के लिए परमिट भी जारी कर दिया। तो उनकी इस तत्परता से, उनके इस लोग जो दूसरा पक्ष है वो ये आरोप लगा रहा है कि वो इस तत्परता में कहीं जल्दी न दिखा रहे हो, कहीं ऐसा ना हो कि पर्यावरणीय जो क्षति है, पर्यावरण को जो होने वाला नुकसान है, उस पक्ष की अवहेलना ना हो जाए। शोधकर्ताओं ने पाया कि सी बेड कारपेट जो होता है वो क्या होता है, तो एवोकैडो के आकार की चट्टानें होती हैं जिसमें कोबाल्ट, मैग्नीज जैसे बहुमूल्य खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। एवोकैडो एक प्रकार का फल है जो नाशपाती की तरह से छोटा छोटा फल होता है। आप ये समझें कि जो छोटे छोटे चट्टानों के टुकड़े होते हैं आलू के बराबर, आलू से थोड़े बड़े या आलू के बराबर, इसी प्रकार के छोटे छोटे चट्टानों की पूरी परत बिछी होती है और इन्हीं परतों में कोबाल्ट, मैग्नीज जैसे बहुमूल्य खनिज पदार्थ पाए जाते हैं। हालांकि अभी तक इनके द्वारा जो तत्परता दिखाई गई है, जो सर्वेक्षण किए गए हैं, इनकी जो तकनीकी प्रगति है, अगर उसको देखा जाए, उसका मूल्यांकन किया जाए, तो इन चट्टानों तक अभी इनकी पहुंच नहीं हो सकी है, बहुत ज्यादा इसमें सफलता अभी इनको नहीं मिल सकी है। हालांकि अपने इस कदम के पक्ष में यहाँ के द्वारा जो तर्क दिए जा रहे हैं वो ये कहा जा रहा है कि इन भंडारों के खनन का कभी भी बड़े पैमाने पर अब तक प्रयास नहीं किया गया। अगर प्रयास किया जाए तो एक बड़ी सफलता हाथ लग सकती है। ये भंडार इतने विशाल हैं कि उन्हें निकालने में अगर सफलता मिलती है तो न सिर्फ इस छोटे से देश कुक द्वीप समूह का कल्याण होगा, बल्कि ये कह रहे हैं कि जीवाश्म ईंधन का ये विकल्प प्रस्तुत करेंगे जो पूरे विश्व को जीवाश्म ईंधन से मुक्ति दिलाने का काम करेंगे। साथ ही इलेक्ट्रिक वाहन और बैटरियों में जिन खनिजों का इस्तेमाल होता है वो भी यहाँ पर बड़ी मात्रा में उपलब्ध हैं, प्रचुर भंडार उसके यहाँ पर हैं। अब जो आरोप इनके ऊपर लगते हैं कि इससे पर्यावरणीय क्षति होगी, पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रभाव पड़ेगा, तो उसके जवाब में ये कहते हैं कि जो mining होती है, सरफेस mining होती है, जिसका चित्र आप यहाँ देख सकते हैं। सरफेस mining क्या होता है कि ओपन पिट सरफेस mining में गड्ढा खोद के जो पृथ्वी के अंदर सतह पर पाए जाने वाले खनिज हैं उनके लिए एक mining की जाती है इस प्रकार का। तो इनका ये कहना है कि अगर उचित नियंत्रण के अंतर्गत अर्थात कंट्रोल्ड वे में अगर समुद्र तल के अंदर इस प्रकार की mining की जाएगी तो जो ओपन पिट या सरफेस mining है उससे होने वाले पर्यावरणीय नुकसान की तुलना में काफी कम नुकसान होगा। इस लिहाज से इस बात को ये खारिज करते हैं और अपने पक्ष में अपने तर्क को रखते हैं। अब देखिए क्या होता है समुद्री खनन, इस बात को भी समझना आवश्यक है। समुद्री खनन कहते किसको हैं? तो समुद्र के अंदर जब आप जाते हैं किसी पर्यटक स्थल पे, समुद्र के किनारे किसी बीच पे घूमने, तो स्कूबा डाइविंग होती है, समुद्र के अंदर आप गोते लगाते हैं, समुद्र के अंदर की चीजों को देखते हैं। तो 200 मीटर से नीचे जब आप जाएंगे तो उसके बाद का क्षेत्र ही शुरू होता है mining के लिए। 200 मीटर तक की गहराई तक तो आप घूमने फिरने के लिए भी जा सकते हैं।
दरअसल 200 मीटर से जब नीचे जाएंगे और उसके बाद बेसिकली इसका जो एरिया होता है, जो रेंज होता है, वो चार किलोमीटर से लेकर लगभग छह किलोमीटर तक हो सकता है, साढ़े छह किलोमीटर तक हो सकता है। इतनी गहराई में ये mining की जाती है। और यहां पर आप देखेंगे इस गहराई में खनिज निकालने की जो प्रक्रिया है उसी को समुद्री खनन के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र अभी समय यूएन क्लॉज के तहत एक एजेंसी का गठन किया गया था, इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी। अर्थात इसका काम क्या होगा कि इस प्रकार के खनन को ये रेगुलेट करने का काम करेगी, उन क्षेत्रों का निर्धारण करेगी, कुछ नियम प्रावधान, कुछ कानून बनाए जाएंगे जिसके अंतर्गत कोई भी किसी भी क्षेत्र में इस तरह की गतिविधियों को ना कर सके। अब अंतर्राष्ट्रीय सीबेड जो एजेंसी ये बनाई गई, ये क्या कहती है? कहती है कि वो क्षेत्र जो राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र की सीमा से बाहर है, विश्व के महासागरों के कुल क्षेत्र का लगभग 50% ऐसा क्षेत्र है जहां पर यह समुद्री खनन होता है। अब देखिए, किसी भी देश के अंतर्गत उसकी राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र की सीमा से बाहर की बात की गई तो राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र की सीमा का दायरा क्या होता है? देखिए, आप जानते हैं कि हमारे जो समुद्री तट होते हैं वो तट रेखा कुछ इस प्रकार की होती है, वो ऐसे ऐसे भी हो सकती है। तो इस तट रेखा को मिलाने वाली एक लाइन होती है, उस लाइन को क्या कहते हैं? उस लाइन को आधार लाइन कहते हैं या बेस लाइन कहते हैं। उस आधार लाइन के अंदर का जो जल होता है, आप जानते हैं, उसको आंतरिक जल कहा जाता है। उसके बाद जो 12 समुद्री मील तक की दूरी होगी उसको क्या कहा जाएगा? 12 समुद्री मील तक की दूरी कहलाएगी आपकी प्रादेशिक सागर। प्रादेशिक सागर के अंतर्गत आपका 12 समुद्री मील आएगा। और 12 समुद्री मील के बाद अगर 200 मील की दूरी देख लें तो 200 मील तक की जो दूरी होती है वो EEZ के अंतर्गत आती है। तो दरअसल EEZ जहां तक होगा, विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र जहां तक होगा 200 समुद्री मील तक, वहां तक तो आपके देश में आप उसमें गतिविधियां कर सकते हैं। लेकिन उसके बाहर का जो क्षेत्र होता है, 200 समुद्री मील के बाद का जो क्षेत्र होता है, उसको उच्च समुद्र कहा जाता है। और उच्च समुद्र या हाई सी जो क्षेत्र होता है, वहां पर समस्त मानव जाति को यह अधिकार होता है कि वो उसकी साझा विरासत है, समस्त मानव जाति की साझा विरासत है, और वहां पर सभी लोग अपनी गतिविधियां कर सकते हैं। अब वहां पर जिस जगह पर 200 समुद्री मील के बाद अर्थात EEZ के बाद का जो क्षेत्र है, वहां पर भी कुछ नियम कानून होंगे जिसको कौन कंट्रोल करेगा, तो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी उसको देखेगी। अब इसने इस प्रकार के खनन को कंट्रोल करने के लिए, नियंत्रण करने के लिए 32 अनुबंध भी किए हैं आईएसए ने, और 1.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर से अधिक अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तल इसके अंतर्गत इस प्रकार के क्षेत्र को यहाँ पर अंकित किया गया, जहां पर ये गतिविधियां भी हो सर हो रही हैं या हो सकती हैं। अब एक पक्ष ऐसा है, एक धड़ा ऐसा है जो इसकी आलोचना करता है। आलोचना के आधार को भी देखना जरूरी है, परीक्षा के लिहाज से आपको पक्ष विपक्ष दोनों पता होना चाहिए। आलोचना के बिंदु क्या है? सबसे पहला बिंदु तो यह है कि समुद्र के अंतर्गत जो भी पारिस्थितिकी तंत्र है वहां पर अगर वहां मानव की गतिविधियां उनमें हस्तक्षेप करती हैं तो उस पारिस्थितिकी तंत्र पर एक तो गलत प्रभाव पड़ेगा, वहां के जीव जंतु डिस्टर्ब होंगे। तो पहला तो यही है कि पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान होगा, वहां जो जीव जंतुओं का आवास है उनका विनाश होगा और जैव विविधता प्रभावित होगी।
अगर कुछ ऐसी प्रजातियां नष्ट हो जाएंगी जो समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के बारे में कहा जाता है कि वो दोबारा उस मात्रा में उनका डेवलपमेंट या उस मात्रा में उनका प्रसार नहीं हो पाता है, इस लिहाज से वहां की जैव विविधता प्रभावित होने का बहुत बड़ा एक कारण बताया जाता है, इसलिए भी इसकी आलोचना की जाती है। दूसरा यह है कि इसमें जिस प्रकार की मशीनों का इस्तेमाल किया जाएगा उससे शोर होगा, लाइट का पोल्यूशन होगा, प्रकाश प्रदूषण होगा, समुद्री प्रजातियों का जो प्राकृतिक व्यवहार है वो प्रभावित होगा, और जब प्राकृतिक व्यवहार प्रभावित होगा तो उनके द्वारा कुछ ऐसी हरकतें हो सकती हैं। साथ ही संचार और भोजन और उनके पैटर्न में बाधा उत्पन्न होगी और इससे पूरा का पूरा अंदर का जो सिस्टम है वो प्रभावित होगा, समुद्र के अंदर का जो इकोसिस्टम है प्रभावित होगा। पारिस्थितिकी तंत्र में जहरीले पदार्थ का रिसाव होने का भी चांस है, इसके वजह से भी वहां पर गड़बड़ प्रभाव, गड़बड़ इफेक्ट दिखाई देगा। गारा तलछट के ढेर कई बार ऐसे होते हैं कि समुद्र के अंदर इस प्रकार के खनन के बाद डाल दिए जाते हैं और उससे क्या होगा कि जो कोरल है और जो स्पंज है ऐसे जीवों पर बहुत घातक प्रभाव पड़ने की एक बात कही जाती है, आलोचक इस बात को उजागर करते हैं। ऐसी दशा में अब सवाल उठता है कि आगे की राह क्या हो सकती है। तो आगे की राह के अंतर्गत आपको अर्थ अर्थव्यवस्था के लिहाज से भी ऐसे प्रयास करने होते हैं और यह भी ध्यान रखना होता है कि पारिस्थितिकी तंत्र पर भी कोई असर ना पड़े। तो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र को कम से कम प्रभावित करते हुए अगर सतर्क दृष्टिकोण के साथ खनन से पहले एक व्यापक अनुसंधान किया जाए, एक रिसर्च किया जाए और उस रिसर्च का मूल्यांकन किया जाए और उस मूल्यांकन के बाद अगर एक ऐसी नीति के तहत काम हो, ऐसी कंट्रोल्ड वे में हम काम करें जिससे कि हमारा पर्यावरण भी सुरक्षित रहे और हमारी अर्थव्यवस्था भी अपनी पटरी पर चलती रहे, तो वो मार्ग सबसे सुगम होगा। तो इसी लिहाज से इस पूरे के पूरे संदर्भ की चर्चा थी। तो आज की ये कुछ बिंदु थे। अंत में चलते हैं हम आज के अभ्यास प्रश्न की तरफ। तो अभ्यास प्रश्न की जिम्मेदारी आपकी होती है कि इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में करके बताएं। कुक आइलैंड समूह में कितने द्वीप समूह सम्मिलित हैं, कितने द्वीपों का समूह है, ये आपको जवाब में बताना है। दस, बारह, चौदह या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आप, मुझे उम्मीद ही नहीं, विश्वास है आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।